हेलो एवरीवन, आज अपन इस वीडियो लेक्चर के अंदर ट्रिग्नोमेट्री के एमसीक्यूज क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए question number one, the value of cos one degree, cos two degree, cos three degree up to cos ninety degree. हमको cos 1 डिग्री से लेकर cos 90 डिग्री का मल्टीप्लिकेशन पूछा गया है। इसके अंदर हम एक बात ध्यान से देखते हैं कि cos 90 डिग्री की टर्म आ रही है and we know that cos 90 degree की जो वैल्यू होती है वो ज़ीरो होती है। अब ज़ीरो को अपन कोई भी टर्म आए अपन मल्टीप्लाई करें तो रिजल्टिंग ज़ीरो हो जाएगा। तो it means cos 1 degree to up to cos 90 degree, ये जो टर्म है अब यहाँ पर cos 90 डिग्री इस पूरी वैल्यू हमारे पास क्या है ज़ीरो, और ज़ीरो का हम पूरी टर्म से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्टिंग ज़ीरो हो जाएगा। इट मीन्स अब देखिए यहाँ पे हमारे पास फोर ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है one, B minus one, C is zero. It means और option C is correct, C हमारा करेक्ट ऑप्शन है। और next question is x tan 45 degree sine 30 degree equals cos 30 degree tan 30 degree. Now हम ये जानते हैं कि tan 45 डिग्री की वैल्यू वन होती है। It means x multiplied by one multiplied by sine 30 degree. Sine 30 degree की वैल्यू भी हम जानते हैं, that is one by two equals cos 30 degree and cos 30 degree की वैल्यू हम जानते हैं, cos 30 डिग्री की value that is under root three by two. ये cos 30 डिग्री की वैल्यू हो गई एंड साथ साथ यहाँ पे tan 30 डिग्री भी है and we know that tan 30 degree की value one by root three. Simplify करते हैं, रूट थ्री से root three cancel out, two से two cancel out, it means x की वैल्यू हमारे पास जो रिजल्ट बच रहा है हमारे पास x इक्वल टू वन। अब देखिए चार फोर ऑप्शंस में हमारे पास वन ऑप्शन आ रहा है D, it means our option D is correct. Now our next question is, यहाँ पर हमको गिवन है m cot A equals n और हमसे वैल्यू पूछी गई है m sine A, m sine A minus n cos A upon n cos A plus n sine A. देखिए यहाँ पे हमको जो दिख रहा है कॉट ए, कॉट ए की अगर हम बात करते हैं तो कॉट ए की वैल्यू हो जाएगी एन अपॉन एम। अब जो हमसे क्वेश्चन कहा गया है m sine A minus n cos A upon n cos A plus m sine A, तो देखिए इसके अंदर हम ये पूरी टर्म को हम कॉट में कन्वर्ट करेंगे। कॉट में कैसे कन्वर्ट करेंगे? जब हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों के अंदर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, देखिए न्यूमरेटर हमारे पास ये वाली टर्म आ गई m sine A minus n cos A, denominator ये टर्म आ गई। तो हम यहाँ पे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को हम कन्वर्ट करेंगे पूरी टर्म को कॉट की टर्म में। तो देखिए कैसे कन्वर्ट करेंगे, we know that cos upon sine that is cot, it means numerator और डिनोमिनेटर में हमको साइन का डिवाइड करना पड़ेगा। It means यहाँ पर भी हम साइन का डिवाइड कराएँगे, दैट यहाँ पे साइन का डिवाइड लगाएँगे और डिनोमिनेटर ये है, यहाँ पे भी हम साइन का डिवाइड लगाएँगे। तो साइन का डिवाइड लगाने पर हमारे पास जो रिजल्ट आएगा, वो जो रिजल्ट है that is, यहाँ पे जैसे हमने साइन का डिवाइड लगाया तो it means जो रिजल्ट आ रहा है हमारे पास एम, देखिए साइन का डिवाइड लगा दिया गया हमने इसमें, तो it means sign से साइन कैंसिल हो जाएगा, minus n cos upon sine that is cot A, cot A upon जो डिनोमिनेटर के अंदर वैल्यू आएगी हमारे पास साइन का डिवाइड लगाने पर, it means n cot A plus m, ये हमारे पास वैल्यू आ गई है। अब देखिए हमको यहाँ पर cot A n by m दे रखा है, तो हम इस ये जो कॉट है इसकी जगह हम एन अपॉन एम पुट करेंगे। तो देखते हैं अब इसके बाद रिजल्ट क्या आता है। Cot A means n by m, cot A की वैल्यू हम रखेंगे एन बाई एम, तो it means हमारे पास जो रिजल्ट आएगा m minus n, cot A की वैल्यू हम पुट कर रहे हैं n by m that is multiplied by n upon m. ऐसे ही डिनोमिनेटर में हम वैल्यू पुट करेंगे, कॉट की value n upon m that is n, cot की value n upon m plus m. इसकी अब हम कैलकुलेशन करेंगे।
तो देखिए कैलकुलेशन में आएगा हमारे पास एलसीएम हम लेते हैं यहाँ पे m, that is numerator में वैल्यू आएगी m square minus n square upon denominator के अंदर जो वैल्यू आ रही है that is n square plus m square, LCM हमने जो लिया है वो एम है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। It means हमारे पास जो रिजल्ट आएगा final that is m square minus n square upon n square plus m square. तो देखिए ये हमको ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है रिजल्ट, it means हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। Now our next question, question number 4। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 के अंदर ये पूछा गया है साइन टू बी इक्वल्स, देखिए sine two b equals two sine B, ये वैल्यू कब ट्रू होगी, when b is equals to. तो देखिए इस टाइप के कोई भी क्वेश्चंस आते हैं, इनका सबसे अच्छा वे आप जो हमारे पास 4 ऑप्शंस दे रखे हैं उनको पुट करके चेक करिए कौन सा इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो देखिए जैसे हम 90 रखते हैं तो, तो साइन 90 into multiply 2 that is 180, तो साइन 180 डिग्री अपने सिलेबस से आउट ऑफ इसलिए अपन इसके बारे में बात नहीं करेंगे। अपन आगे चलते हैं, 60 डिग्री रखते हैं तो 60 के केस में भी 60 मल्टीप्लाइड बाई 2 हो रहा है, that is 120 degree, वो भी अपने सिलेबस से बाहर है। तो it means ये दो ऑप्शन तो देखिए हो नहीं सकते। अब हमारे पास रिमेनिंग 2 ऑप्शन हैं, C option 30 degree and D option 0 degree. तो देखिए अब यहाँ पे हम थोड़ा सा माइंड यूज़ करें, इनमें सिंपलेस्ट वर्कआउट हम जो करेंगे, सिंपलेस्ट वर्कआउट का मतलब ऐसी कौन सी वैल्यू हम पुट करें जिससे हमारे को कैलकुलेशन में ज़्यादा दिक्कत नहीं आए। तो it means I hope आप लोगों को समझ में आएगा, डी ऑप्शन से ही ऐसा पॉसिबल है तो हम डी ऑप्शन यहाँ रख के देखते हैं। It means यहाँ पर जो वैल्यू आएगी डी ऑप्शन रखने पर, ये अगर हम वैल्यू देखते हैं डी ऑप्शन के लिए, that is यहाँ पर साइन टू बी, अगर हम बी की जगह 0 रखते हैं तो साइन 0 डिग्री हो जाएगा और equals to 2 sine 0 degree. Sine 0 की value 0 equal to 0, it means ये ऑप्शन सेटिस्फाइड कर रहा है। It means हमारा correct answer is D option. D option हमारे लिए करेक्ट हो जाएगा। Now students next question, Sine two A की वैल्यू हमको थ्री बाई फोर गिवन है। तो अब आपसे पूछा गया है बताइए cos square A plus sine square A की वैल्यू क्या होगी। देखिए इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आते हैं, आपको एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की वैल्यू दे रखी है और फिर आपसे पूछा गया कि sine square A plus cos square A, इस पूरी टर्म की वैल्यू क्या होगी। तो इसके लिए आपको देखो एक चीज़ पता होनी चाहिए हम लोगों को, सबसे पहली बात कि sine square theta plus cos square theta, ये जो वैल्यू होती है वन के इक्वल होती है। यहाँ पे भी ये बात ध्यान देने की, थीटा दोनों सेम होना चाहिए। थीटा का मतलब एंगल, जैसे आप बोलोगे कि क्या हम थीटा की जगह यहाँ पे थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री होता तो पॉसिबल है, तो मैं बोलता नहीं है, ये दोनों वैल्यू सेम होनी चाहिए। अब देखिए इस वाले क्वेश्चन में यहाँ पे ए एंगल सेम आ रहा है, तो ए एंगल सेम आ रहा है, इसका मतलब हमारा आंसर जो होगा वन होगा। इट मीन्स फोर ऑप्शंस में हमारे पास ए ऑप्शन वन दे रखा है, it means our correct answer is one. Now next question is tan A equals root three, then sine square A minus cos square A की वैल्यू क्या होगी। Now students tan A equal to root three, it means tan A root three जो वैल्यू आती है कब आती है टेन में, हम जानते हैं सिक्सटी डिग्री पे आती है। इट मीन्स ए जो वैल्यू आ रही है एंगल ए की सिक्सटी डिग्री। अब देखिए ए सिक्सटी डिग्री हम दोनों जगह पुट करेंगे, साइन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री और कॉस स्क्वायर सिक्सटी डिग्री, तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी that is sine square sixty degree minus cos square sixty degree. अब हम इसकी सिंप्लीफिकेशन करेंगे कि इसकी सिंप्लीफिकेशन करने पर क्या आता है। तो देखिए यहाँ पर आ रहा है साइन स्क्वायर सिक्सटी डिग्री, तो साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है under root three by two whole square minus cos sixty degree that is one by two whole square. इसको हम अगर सिंप्लीफाई करते हैं that is three by four minus one by four which is equals two by four cancel out one by two. It means हमारा सी ऑप्शन जो आ रहा है वन बाई टू, ये करेक्ट ऑप्शन है, यानी आंसर हो जाएगा हमारे पास सी वन बाई टू।
Now our next question is that question 7, y sin 45 cos 45 equals tan square 45 minus cos square 30, then y equals। तो देखिए इसके अंदर भी हमको कुछ नहीं करना, जो वैल्यूज दे रखी है वैल्यूज पुट करनी है। तो देखिए यहाँ पे y sin 45 की वैल्यू हम जानते हैं, that is 1 by root two, cos 45 also 1 by root two, tan 45, tan 45 की वैल्यू 1 एंड 1 का स्क्वायर हम यहाँ पुट करेंगे माइनस कॉस 30, कॉस 30 की वैल्यू हमको पता है that is under root three by two, ये इसका होल स्क्वायर हो रहा है। सिंप्लीफाई करते हैं हम, y root two multiply root two that is two equals one minus three by four, और y इसकी अगर हम कैलकुलेशन करते हैं that is four multiply one, four one ज़ा four minus three that is one by four. Simplify करते हैं, टू से कैंसिल आउट हो जाएगा, it means y की वैल्यू आ जाएगी वन बाई टू। अब देखिए फोर ऑप्शन में a minus one by two यानी ये नहीं चलेगा, बी ऑप्शन देखते हैं that is one by two, it means और ऑप्शन बी यहाँ पे आ रहा है वन बाई टू, ये करेक्ट ऑप्शन है। Now next question is that यहाँ पे हमको ये दे रखा है sine theta plus sine square theta, ये वन है, तो बताइए cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा की वैल्यू क्या होगी। देखिए इसके लिए हम ये देखेंगे sine theta plus sine square theta one है, तो हम इसको ये बोल सकते हैं sine theta is equals one minus sine square theta, और one minus sine square theta ये अपने आप में एक आइडेंटिटी है, and we know that one minus sine square theta means cos square theta, यानी sine theta equals cos square theta हो गया है। अब देखिए आपसे क्या पूछा गया क्वेश्चन के अंदर, cos square theta plus cos four theta, इसकी वैल्यू बतानी है। हम इसमें एक काम कर सकते हैं, साइन थीटा is equals हमको गिवन है कॉस स्क्वायर थीटा। अब देखिए वैल्यू क्या निकालनी है हमको, cos square theta plus cos four theta, ये वैल्यू हमको फाइंड आउट करनी है। तो देखिए यहाँ पे हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, cos square theta plus cos square theta whole square, cos four theta को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। इससे क्या होगा देखते हैं अब अपन।
अभी अभी हमने क्या देखा था इसके अंदर सबसे पहले कि साइन थीटा इज इक्वल्स था कॉस स्क्वायर थीटा के। It means cos square theta की जगह हम क्या रख सकते हैं, साइन थीटा। तो यहाँ पे जो कॉस स्क्वायर थीटा आ रहा है इसकी जगह हम पुट कर देंगे साइन स्क्वायर थीटा। तो देखिए इसके बाद कॉस स्क्वायर थीटा प्लस इस कॉस स्क्वायर थीटा की जगह हम रख रहे हैं साइन थीटा, और साइन थीटा का क्या हो रहा है यहाँ पे, होल स्क्वायर। इट मीन्स हमारे पास अब जो वैल्यू आ रही है अगर हम उसको देखें तो हम ये देखेंगे इसके अंदर cos square theta plus sine square theta, ये वैल्यू हमारे पास बच रही है। और अपन ये जानते हैं cos square theta plus sine square theta ये एक आइडेंटिटी है, एंड यह वैल्यू हम सब जानते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी में cos square theta plus sine square theta is equals to one. अब देखिए फोर ऑप्शन में वन कहाँ पे आ रहा है, अब हम ये देखेंगे। फर्स्ट ऑप्शन है माइनस वन, ये नहीं चलेगा, बी नहीं चलेगा, सी ऑप्शन वन आ रहा है, इट मीन्स और option C is correct. Now next question. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, हमको वैल्यू निकालनी है five tan square A minus five sec square A plus one, ये वैल्यू हमको फाइंड आउट करनी है। तो देखिए इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, फाइव, देखिए यहाँ पे टेन स्क्वायर ए और सेक स्क्वायर ए में दोनों में फाइव कॉमन आ रहा है, तो हम फाइव पहले कॉमन निकाल देते हैं, that is tan square A minus sec square A plus one. अब देखिए ये हमको पता है टेन स्क्वायर ए ये जो वैल्यू है ये एक आइडेंटिटी किसके इक्वल होती है, सॉरी सेक Sec square A minus one के, ये ऑलरेडी सेक स्क्वायर ए गिवन है, plus one. Sec square A से सेक स्क्वायर ए कैंसिल हो जाएगा। सिंप्लीफाई करते हैं, माइनस फाइव प्लस वन ये किसके इक्वल हो जाएगा, that is minus four. तो अब देखते हैं इन फोर ऑप्शंस में माइनस फोर कहाँ पे आ रहा है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन है सिक्स, नहीं चलेगा, माइनस फाइव बी ऑप्शन ये भी नहीं चलेगा, सी ऑप्शन वन ये भी नहीं चलेगा, डी ऑप्शन माइनस फोर है, it means our option D is correct. देखिए next question, if sec A plus tan A equal to x then sec A equals, तो सेक ए की वैल्यू पूछी गई है। देखिए इसको करने के लिए हम शॉर्ट मेथड भी यूज़ कर सकते हैं और फुल सॉल्व भी कर सकते हैं, लेकिन अब ऑब्जेक्टिव की बात है तो हम देखिए फुल सॉल्व करेंगे तो सही नहीं है। कोई एक ऐसा मेथड हो जिससे बहुत फास्ट कैलकुलेशन हो जाए। तो देखिए उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोई भी वैल्यू सपोज कर लेंगे। जैसे यहाँ पे क्या दे रखा है, sec A plus tan A, तो अपन एक काम करते हैं, जैसे ए एंगल कोई भी वैल्यू ले लेते हैं, जैसे लेट हम कर लेते हैं। देखिए सबसे सिंपलेस्ट वैल्यू तो मेरे को तो जीरो डिग्री लगती है, क्योंकि अपनी स्टार्टिंग जीरो ही होती है, तो अपन जैसे ए इक्वल टू ले लेते हैं जीरो डिग्री। ए अगर जीरो है तो सेक हमको किसकी वैल्यू पूछी गई है, सेक जीरो की पूछी गई है value, and we know that sec zero की वैल्यू वन होती है, ठीक है। तो अब देखिए अगर हमने ए जीरो लिया उस केस में एक्स क्या हो जाएगा, sec zero plus tan zero. अब देखिए सेक जीरो की वैल्यू तो कितनी हो गई, वन हो गई, और tan zero means zero, it means कुल मिला के एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, वन आ गई। अब एक्स इक्वल टू वन है हमारे पास, ए हमने लिया था जीरो डिग्री, उस केस में सेक जीरो की वैल्यू वन आ गई। यानी हमको फोर ऑप्शन में ऐसा ऑप्शन चाहिए जहाँ पे हमारे पास सेक जीरो यानी सेक ए की वैल्यू वन आनी चाहिए, वन हमको चाहिए। तो अब देखते हैं वन ऑप्शन कहाँ से आ सकता है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन चेक करते हैं, जैसे एक्स की जगह हमारे पास क्या रखना है, वन, तो वन का square plus one upon two multiply one, that is one plus one, two by two, cancel out, that is one. देखिए फर्स्ट से अपने पास वन आ गया, it means हमारा ऑप्शन तो देखिए ये फर्स्ट ही करेक्ट हो गया। आगे आपको चेक करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि आगे अगर अपन चेक करते हैं देखिए यहाँ पे जीरो आएगा इधर जीरो आएगा, यानी हम आपका हमको तो हमारा तो काम हो चुका है, क्योंकि हमको वैल्यू क्या चाहिए थी, वन चाहिए थी। It means और ऑप्शन ए is correct, यानी हम बोलेंगे answer x square plus one upon two x.
Now our next question is sec A plus tan A equals x, then what is the value of tan A? देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए भी हम शॉर्ट ट्रिक का यूज़ करेंगे, क्योंकि अगर हम इसको फुल सॉल्व करते हैं तो वो सब्जेक्टिव पार्ट में चल जाता है, लेकिन अब अपना को वर्कआउट करना है भाई एमसीक्यूज है तो जितने शॉर्ट वे में हम कर सकते हैं वो टेक्निक यूज़ करनी है। तो देखिए इसको करने के लिए हम यहाँ पर जो sec A plus tan A है, ये एंगल ए है, हमारे अपनी मन से कोई भी वैल्यू पुट कर देंगे, लेकिन हाँ जैसे एंगल ए की जगह हम जीरो डिग्री रख सकते हैं, थर्टी डिग्री रख सकते हैं, फोर्टी फाइव, सिक्सटी और नाइन्टी डिग्री में कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन इनमें जो सबसे सिंपलेस्ट वैल्यू है वो है जीरो डिग्री पे, तो हम क्या पुट करेंगे, ए डेट कर लेंगे, let A equal to zero degree. ये ध्यान देना, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर रहे हैं इसलिए हम hit and trial method use कर रहे हैं। अब A equal to zero degree put करने पर एक्स की जो वैल्यू आएगी, तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या जाएगी, sec zero degree plus tan zero degree. तो देखिए यहाँ पर एक्स हो जाएगा सेक जीरो की value one and tan zero की value zero, it means x equal to one आ जाएगा। और अब हमसे क्या पूछा गया, what is the value of tan A, it means tan zero degree की वैल्यू पूछी गई और टेन जीरो डिग्री की वैल्यू होती है जीरो, यानी फोर ऑप्शन में जहाँ पे भी हम x equal to one रखेंगे, जिस भी ऑप्शन से जीरो आता है वो अपना करेक्ट ऑप्शन है। तो देखिए फर्स्ट ऑप्शन से हमको दिख रहा है आएगा ही नहीं जीरो, सी से भी नहीं आएगा, ऑब्वियसली बी से आ रहा है, तो it means अपना बी ऑप्शन करेक्ट है। Now our next question, देखिए यहाँ पे दे रखा है sine A one by two, तो कॉट ए की वैल्यू हमसे पूछी गई है। ये देखिए साइन ए की जो वैल्यू है हमको गिवन है वन बाई टू, तो देखिए sine A equal to one by two. इसमें हम एक काम कर सकते हैं, जैसे एक ट्राइंगल बनाते हैं हम, देखिए A B C, sine means perpendicular upon hypotenuse, it means जैसे अगर हम इसको वन मार्क कर रहे हैं तो हाइपोटेन्यूज is to. अगर हम इसका बेस ए बी निकालते हैं तो A B is equals root of two square minus one square, that is under root three. A B की वैल्यू हमारे पास अंडर रूट थ्री आ गई है। अब कॉट ए पूछा गया है, Cot means base upon perpendicular. तो अब देखिए बेस की वैल्यू यहाँ पे रूट थ्री है, perpendicular is one, it means cot A equals root three upon one, that is root three. अब देखिए फोर ऑप्शंस में हमारे पास रूट थ्री वैल्यू किस ऑप्शन में आ रही है ये हम देखते हैं। देखिए फर्स्ट ऑप्शन है root three, it means first ही हमारा करेक्ट है, इट मीन्स हम फर्स्ट को मार्क कर देंगे, that is first option is correct. Now our next question is x equals a cos theta and y equals b sin theta. X equals a cos theta, y equals b sin theta. Then b square x square plus a square y square की वैल्यू हमसे पूछी गई है। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना, x equal to a cos theta हम इसमें पुट कर देंगे, x की जगह a cos theta, तो b स्क्वायर यहाँ पे आ रहा है x आ रहा है, ये x स्क्वायर है, तो इस x की जगह हम पुट करेंगे a cos theta, that is a cos theta whole square plus a square. अब देखिए यहाँ पे आ रहा है आगे y square, y means y की वैल्यू आ रही है b sin theta, तो y की जगह हम रख देंगे b sin theta. इसमें भी हमारे पास होल स्क्वायर आ रहा है, सिंप्लीफाई करते हैं तो सिंप्लीफाई करने पर b square a square cos square theta plus a square b square sine square theta. पूरी हम कैलकुलेशन करते हैं इसकी। कैलकुलेशन हम देखें कुछ कॉमन तो नहीं आ रहा। देखिए यहाँ पे बी स्क्वायर ए स्क्वायर, यहाँ पे भी a square b square, it means a square b square common आ रहा है, कॉमन निकाल लेते हैं। यहाँ पर आएगा cos square theta plus sine square theta, इसकी वैल्यू वन होती है। इट मीन्स हमारे पास जो वैल्यू आ गई है अब that is a square b square multiplied by one, that is a square b square final result आ रहा है। तो यानी हमारा ऑप्शन अब हम देखते हैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर किसमें आ रहा है। First option is A B नहीं चलेगा, सेकंड ऑप्शन भी नहीं चलेगा, थर्ड ऑप्शन हमको दिख रहा है a square b square, it means our third option is correct.
Now our next question is that what is the maximum value of 1 upon cosec A? देखिए 1 बाई कोसेक का मतलब हम जानते हैं वैसे तो ये साइन के ए के इक्वल होता है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने की है, ए एंगल जो एंगल ए है कहाँ लाई कर रहा है, 0 डिग्री से लेकर 90 डिग्री तक में। तो अब देखिए 0 से लेकर 90 डिग्री के अंदर साइन की मैक्सिमम वैल्यू कब आती है, 90 डिग्री पे। देखिए साइन 0 तो 0 डिग्री हो गया सबसे लीस्ट वैल्यू, और मैक्सिमम वैल्यू 90 डिग्री पे आती है, and we know that sine 90 की वैल्यू जो होती है 1 है। It means maximum value of 1 by cosec A क्या होगी, 1। It means हमारा बी ऑप्शन करेक्ट है। Now our next question, what is the minimum value of sine A? और हमको यहाँ पे ये इंटरवल दे रखा है, ए लाई कर रहा है 0 से लेकर 90 डिग्री तक में। अब देखिए 0 से लेकर 90 डिग्री के अंदर साइन की हमको ये पता है, देखिए साइन की टेबल हम सब जानते हैं, साइन थीटा की जो वैल्यू होती है मिनिमम वैल्यू जो साइन की आती है 0 डिग्री पे आती है, that is sine 0 की वैल्यू क्या होती है, 0 मिनिमम वैल्यू। It means हम ये बोलेंगे यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है साइन की मिनिमम वैल्यू इस इंटरवल के अंदर 0 से लेकर 90 डिग्री में मिनिमम वैल्यू कहाँ पे आएगी, 0 डिग्री। अब देखिए फोर ऑप्शन में हमको नहीं दे रखा, it means हमें बोलेंगे इनमें से तो कोई करेक्ट नहीं, तो एक ऑप्शन और होना चाहिए था इसमें, वो ये ऑप्शन होता that is 0 degree. It means इसका आंसर 0 डिग्री होगा। Now our next question is that what is the minimum value of cos theta, and theta lie कर रहा है, देखिए थीटा लाई कर रहा है 0 से लेकर 90 डिग्री तक में। अब देखिए कॉस की मैक्सिमम वैल्यू कॉस 0 डिग्री पे आती है और कॉस 0 की वैल्यू होती है 1, एंड कॉस की मिनिमम वैल्यू कब आती है, 90 डिग्री पे, and we know that cos 90 degree की वैल्यू होती है 0। It means sorry cos 90 degree की वैल्यू आ गई आ, होती है 0, एंड 0 ऑप्शन हमको दिख रहा है बी में, यानी हम ये बोलेंगे कि अपना आंसर जो होगा बी ऑप्शन करेक्ट होगा।
Now next question है हमारे पास, साइन थीटा दे रखा है हमको ए अपॉन बी। देखिए साइन थीटा दे रखा है हमको ए बाई बी, तो पूछा गया है टेन की वैल्यू हमको बतानी है। देखिए इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आते हैं, जैसे साइन थीटा हमको दे रखा है यहाँ पे ए अपॉन बी, आप इसमें काम और कर सकते हैं, ए और बी कोई भी वैल्यू लेट कर सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखना साइन की जो वैल्यू होती है ज़ीरो टू वन के बीच में होती है, मैक्सिमम वन होती है। It means हम जो ए अपॉन बी की जो भी वैल्यू लेंगे, जो रिजल्टिंग वैल्यू आती है पूरी, ये वैल्यू लेस देन और इक्वल टू वन तक होनी चाहिए, वन से ऊपर नहीं होनी चाहिए। ये आपको ध्यान रखना है हिट एंड ट्रायल मेथड के अंदर ये सबसे मेन वर्कआउट है। तो हम जैसे साइन यहाँ पर थीटा है तो साइन थीटा ए हम, हम यहाँ पे वन ले लेते हैं और बी ले लेते हैं टू। तो देखिए साइन थीटा की वैल्यू कितनी हो गई, वन बाई टू। तो अब साइन थीटा में वन बाई टू कब आता है, थीटा कब होता है, थर्टी डिग्री पे। अब क्वेश्चन में क्या पूछा हो गया एक तरीके से थीटा थर्टी डिग्री, तो यहाँ पर है टेन थीटा, तो हमसे पूछा गया टेन थर्टी डिग्री की आप वैल्यू बताइए। तो टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू हम जानते हैं that is one by root three. अब फोर ऑप्शन में ए की जगह वन और बी की जगह हम टू रखेंगे, जिससे भी वन बाई रूट थ्री आ रहा है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। तो अब हम देखते हैं कौन सा हमारा ऑप्शन करेक्ट आता है। नाउ अब हम वैल्यूज पुट करते हैं। तो अब देखते हैं हमने जो वैल्यू रखी है A equal to one and B equal to two. देखिए फर्स्ट ऑप्शन तो होगा ही नहीं। सेकंड ऑप्शन की बात करते हैं ए इक्वल टू वन। देखिए ये आंसर में हम बात करते हैं ए एक upon B square minus A square है। तो अब हम ए की जगह वन रखते हैं, बी की जगह टू, तो two square minus one square, ये तो हमारे पास आ रहा है वन बाई थ्री, जबकि चाहिए हमको वन बाई रूट थ्री, यानी इसकी जगह क्या आना चाहिए, रूट थ्री आना चाहिए। अब रूट थ्री तो सी आंसर में आ रहा है, यानी हम बोलेंगे C option is correct. Now अब हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है जो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है अब हमारे पास that is four tan A equals three. तो आपको वैल्यू पूछी गई है four sine A minus cos A plus one upon four sine A plus cos A minus one की। तो देखिए इसको करने के लिए पहले हम एक काम करते हैं, यहाँ से देखते हैं टेन ए क्या होगा। टेन ए कितना हो जाएगा, थ्री अपॉन फोर, यानी हमारे पास टेन थीटा की वैल्यू थ्री बाई फोर है। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमारे पास साइन और कॉस की टर्म टर्म्स आ रही है, तो हम क्या करेंगे, ये साइन और कॉस की जो टर्म्स है इसको हम टेन में कन्वर्ट कर देंगे। और हम ये जानते हैं टेन में कैसे कन्वर्ट करना, बहुत कैसे करते हैं, साइन अपॉन कॉस टेन होता है, यानी अगर इस टर्म में साइन के नीचे टेन आ जाता है, सॉरी साइन के नीचे कॉस आ जाता है, तो साइन बाई कॉस होकर टेन बन जाएगा। तो इसको कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, numerator and denominator, that is ये तो देखिए ये न्यूमरेटर हो गया, ऊपर वाली जो टर्म है that is numerator, ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में हम क्या करेंगे, नीचे डिनोमिनेटर हो गया हम जानते हैं, दोनों में हम कॉस का डिवाइड लगा देंगे। तो अब देखिए कॉस का हम डिवाइड लगाते हैं तो हमारे पास जो रिजल्ट आता है वो क्या आएगा, देखिए सबसे पहले हम ऊपर लगाते हैं, यानी हर एक टर्म में डिवाइड होगा, यानी साइन के नीचे होगा, कॉस के नीचे होगा और वन के नीचे होगा, ठीक है ना। यहाँ पे क्या दिया गया आपको कि four sine A minus cos A plus one upon four sine A plus cos A minus one. आप इसको देखिए tan A equal to three by four करके ऐसे डिवाइड करके भी कर सकते हो, नहीं तो आप एक और काम कर सकते हो, tan A equal to three by four आप ट्रायंगल बना लीजिए, ए एंगल इधर मार्क कर दीजिए, ये फोर हो गया, ये थ्री हो गया, और ये हमारे पास हाइपोटेन्यूज है, इसकी आप वैल्यू फाइंड आउट कर लीजिए। ये वैल्यू कितनी आएगी, फोर का square minus three square, that is देखिए फोर का स्क्वायर माइनस थ्री स्क्वायर, ये हमारे पास जो वैल्यू आएगी sixteen minus nine, that is root seven, ये हमारे पास रूट सेवन आ गई। अब आप सभी ट्रिग्नोमेट्रिक जो रेशियोज है उनकी वैल्यू पुट कर दीजिए, यानी देखिए साइन ए की वैल्यू हो जाएगी four by root seven, cos A की भी वैल्यू हो जाएगी फोर बाई रूट सेवन, ये दोनों वैल्यू आप पुट कर दीजिए और फिर इसका सिंप्लीफाई करिए कि फाइनल रिजल्ट आपके पास क्या आता है। तो देखिए इसका जो भी आंसर आता है या आप कमेंट सेक्शन में लिख के आप ये आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या आएगा।
सॉरी, अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ की गलती हो गई। यहाँ पे क्या गलती हो गई, हमने जैसे ये हाइपोटेन्यूज फाइंड आउट जो हमको करनी थी, हाइपोटेन्यूज तो क्या होती है, perpendicular square plus base square. It means यहाँ पर माइनस नहीं आके यहाँ पे प्लस आएगा। देखिए एक छोटी सी गलती से सारा काम हमारा बिगड़ गया। It means ये जो वैल्यू आएगी देखिए कितने चेंज हो गई, sixteen plus nine that is twenty five, that is twenty five का रूट क्या होता है फाइव, यानी ये वैल्यू फाइव हो गई। देखिए ये चीज़ आप लोगों को बहुत ध्यान देनी है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के पार्ट में कि एक जरा सी गलती पे पूरा क्वेश्चन ही आपका चेंज हो सकता है। तो अब देखिए अब हमारे पास सारी वैल्यूज़ ही चेंज हो गई है, सारी वैल्यूज़ हमारे पास ही चेंज हो गई है। तो अब हम वैल्यूज़ को वापस सही करेंगे तो साइन ए की जो वैल्यू आ रही है अब हमारे पास फोर बाई फाइव आ गई और कॉस ए की वैल्यू, सॉरी साइन ए की value four by five and cos means base upon hypotenuse, यानी three upon three by five. अब ये वैल्यूज आपको साइन और कॉस की जगह पुट करनी है और फिर चेक करना है कि इसका आंसर क्या आता है। नाउ अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in triangle A B C, C angle ninety degree है, तो बताइए साइन ए प्लस बी की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए हम इसके लिए एक ट्राइंगल बनाते हैं, एक बार देखिए समझने के लिए है ए। अब देखिए इसमें साफ साफ लिख रखा है सी नाइन्टी डिग्री, तो हम यहाँ सी नाइन्टी डिग्री ही शो करेंगे, ये बी इधर मार्क कर देते हैं। अब ये देखिए नाइन्टी डिग्री है तो ये ए बी और ए दोनों मिला के नाइन्टी डिग्री होंगे, यानी ए प्लस बी की जो वैल्यू आएगी ये किसके इक्वल होगी, नाइन्टी डिग्री के। और साइन नाइन्टी की वैल्यू क्या होती है, वन। फोर ऑप्शन में चेक करिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, डी ऑप्शन में वन आ रहा है, यानी डी ऑप्शन हमारा करेक्ट है। Now our next question, देखिए यहाँ पे दे रखा है if sine A minus cos A zero के इक्वल है तो sine four A minus cos four A की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, sine A minus cos A zero के इक्वल है, तो हम ये देखेंगे, देख रहे हैं साइन ए किसके इक्वल आ गया, कॉस ए।
या कॉस को अगर हम इसके नीचे शिफ्ट कर दें, sine A upon cos A, वो किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल, और sine A by cos A that is tan A होता है, वो वन हो गया। तो टेन ए वन कब होता है, ए कब होगा one, tan A forty five degree पे, यानी एंगल ए कितना आ गया, फोर्टी फाइव डिग्री आ गया। अब हमसे क्या पूछा गया है कि साइन की power four A minus cos power four A की वैल्यू क्या होगी। देखते हैं अब अपन इसकी वैल्यू निकालते हैं, क्या वैल्यू आती है। ए हमारे पास फोर्टी फाइव डिग्री है, हम यहाँ पुट कर देते हैं sine power four forty five minus cos power four forty five, यानी हम इसको ऐसे बोल सकते हैं साइन फोर्टी फाइव डिग्री की पावर कितनी हो गई four minus cos forty five degree की पे पावर कितनी आ गई, फोर आ गई। साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू हमको पता है that is one by root two whole power four, cos forty five also one by root two. देखिए one by root two power four से वन बाई, ये दोनों सेम वैल्यू आ रही है, हम बोल सकते हैं कैंसिल आउट हो जाएगी, यानी आंसर जीरो आएगा। चेक करते हैं कौन सा आंसर सही है। फर्स्ट ऑप्शन है टू, नहीं चलेगा, सेकंड में नहीं चलेगा, थर्ड तीनों ही नहीं चल रहे, it means D option none of these रहेगा, यानी हम जो मार्क करेंगे डी ऑप्शन मार्क करेंगे, that is none of these. देखिए question number twenty one, question number twenty one में ये नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है, बहुत इजी क्वेश्चन है, that is ratio of sides of right triangle with respect to its acute angles are known as. ये आप सभी को पता है कि राइट एंगल के अंदर इनकी साइड्स की रेशियो एक्यूट एंगल के with respect to acute angles इनको क्या बोलते हैं, ये आप सभी जानते हैं, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखिए फोर ऑप्शन में हमारे पास क्या देखें, पहले तो है फर्स्ट ऑप्शन है trigonometric identities, second trigonometry, third trigonometric ratios of angles, D option none of these. तो दिख रहा है हमको ये ऑप्शन इसका सी ही करेक्ट है, इसको हम trigonometric ratios of the angles बोलते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें हमको दे रखा है tan theta plus one by tan theta two है, tan theta plus one by tan theta क्या दे रखा है टू। तो अब जैसे पूछा गया है what is the value of cot power nine theta plus cot one by cot power eleven theta, इसकी वैल्यू क्या है? तो देखिए इसके अंदर हम ये देख रहे हैं tan theta plus one by tan theta two है। हम एक काम कर सकते हैं, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। कैसे करेंगे देखिए ध्यान से। देखिए टेन थीटा अगर हम इसका एलसीएम लेते हैं तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी, वैल्यू आएगी tan square theta plus one equals two, या हम ऐसे बोल सकते हैं tan square theta plus one equals two tan theta. इसको आगे हम और सिंप्लीफाई करते हैं, tan square theta minus two tan theta plus one equals zero. देखिए अब ये हमको दिख रहा है ये अपने आप में एक आइडेंटिटी बन गई है। कौन सी आइडेंटिटी बन गई है आप सभी जानते हैं, A square minus two A B plus B square form बन गई, that is tan theta minus one whole square equal zero. इससे अगर हम बात करते हैं स्क्वायर रूट दोनों साइड लेते हैं तो tan theta minus one equal to zero हो रहा है, तो टेन थीटा की वैल्यू क्या आ रही है हमारे पास, वन आ रही है। अब देखिए हमारे पास टेन थीटा की वैल्यू वन आ गई है और हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, cot power nine theta plus one by cot power eleven theta की वैल्यू पूछी गई है। It means हमको कॉट थीटा की वैल्यू की ज़रूरत है। टेन थीटा अगर वन है तो कॉट थीटा इसका रेसिप्रोकल होता है, वो अभी वन हो जाएगा क्योंकि वन का रेसिप्रोकल वन होता है, यानी कॉट थीटा की वैल्यू वन आ गई। अब हम कोई वैल्यू निकालते हैं इसकी, cot power nine theta plus one by cot power eleven theta की, तो हम कॉट थीटा की जगह वन पुट करते हैं, that is one power nine plus one by one power eleven, और इसकी हम अब सिंप्लीफिकेशन करेंगे।
वन पावर नाइन, वन पे कोई भी पावर लगा दीजिए वन ही आएगा। यहाँ पे भी वन की power eleven that is one. Total मिला के हमारे पास वैल्यू आ जाएगी टू। It means हमारा फाइनल आंसर आएगा टू। अब देखते हैं फोर ऑप्शन में टू कहाँ पे आ रहा है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन वन फोर्टी टू नहीं चलेगा, सेकंड भी नहीं चलेगा, थर्ड ऑप्शन आ रहा है हमारे पास टू। It means हम ये बोलेंगे हमारे पास हमारा जो third option that is C option two correct है। Now next question that is, अब देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, यहाँ पे पूछा गया है nine sec square A minus nine tan square A की वैल्यू क्या होती है। देखिए इसमें एक बात ध्यान देना, दोनों टर्म में क्या कुछ कॉमन आ रहा है, ये पूरी टर्म देखिए ध्यान से। कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो देखो सबसे पहली जो स्टेप होती है उसकी सारी टर्म्स देखिए, कुछ कॉमन आ रहा है तो कॉमन निकाल दीजिए। देखिए हम यहाँ देख रहे हैं नाइन कॉमन आ रहा है तो नाइन को हम कॉमन बाहर निकाल रहे हैं। अब अंदर क्या वैल्यू आ रही है, sec square A minus tan square A. अब देखिए sec square A minus tan square एक आइडेंटिटी है जिसकी वैल्यू वन होती है। It means nine multiplied one which is equals nine, यानी हमारा आंसर होगा इसका नाइन। अब हम फोर ऑप्शन में चेक करते हैं कौन सा ऑप्शन नाइन आ रहा है। अब देखिए फर्स्ट ऑप्शन तो हमारे पास वन है, सेकंड ऑप्शन है हमारे पास nine, it means B option जो नाइन आ रहा है वो हमारा करेक्ट है, हम बी को मार्क कर देते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो अब हमारा होगा वो क्वेश्चन होगा, our question is that if cos alpha plus beta equals zero then sin alpha plus beta की वैल्यू क्या होगी। और हमारे पास फोर ऑप्शंस हैं। फर्स्ट ऑप्शन है हमारे पास जीरो, सेकंड ऑप्शन जो हमारे पास है यहाँ पे वन, सी ऑप्शन है minus one and D option है नन ऑफ these. तो देखते हैं इसका आंसर करेक्ट क्या है। अब देखिए cos A alpha plus beta zero है तो हम ये बोल सकते हैं कॉस अल्फा प्लस बीटा। अब देखिए कॉस में जीरो डिग्री कब आता है, नाइन्टी डिग्री पे, तो it means alpha plus beta की वैल्यू क्या आ गई, 90। अल्फा प्लस बीटा 90 डिग्री हम यहाँ पे पुट करेंगे। It means हमारे पास जो फाइनल जो वैल्यू आ जाएगी that is sine alpha plus beta, और अल्फा प्लस बीटा हमने क्या रख रहे हैं यहाँ पे 90 डिग्री, यानी हम क्या बोलेंगे, हमको वैल्यू किसकी निकालनी, साइन 90 डिग्री की, और साइन 90 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है। इट मीन्स फॉर ऑप्शन में करेक्ट ऑप्शन 1 कहाँ रहा है, बी ऑप्शन पे, यानी हमारा आंसर बी इज करेक्ट है। नाउ और नेक्स्ट क्वेश्चन that is 25। Question 25 में है पूछा गया है in triangle A B C right angle at C, right angle C पर है, तो पूछा गया what is the value of cos A plus B. देखिए अब इसमें हमको क्या करना है, हम एक ट्रायंगल बनाते हैं पहले तो, और यहाँ पे क्या पूछा गया, बोला गया है राइट एंगल एट सी, पहले तो देखिए सी पे हम 90 डिग्री बना देते हैं। अब ए और बी है, यहाँ इधर ए मार्क करते हैं, इधर बी मार्क करते हैं। अब देखिए इसमें क्या कहा गया है कि सी पे 90 डिग्री है, तो वैल्यू किसकी पूछी गई है, कॉस ए प्लस बी की। अब देखिए सी 90 डिग्री तो ए और बी दोनों मिला के 90 होंगे, it means A plus B की वैल्यू क्या हो जाएगी 90 डिग्री, और कॉस 90 डिग्री की वैल्यू हम जानते हैं, कॉस 90 डिग्री की वैल्यू जो होती है 0, यानी हमारा ए ऑप्शन यहाँ पे 0 डिग्री आ रहा है, यानी A option is correct. Now our next question is the value of sine square 30 minus cos square 30 is. देखिए इसमें हम क्या करेंगे, साइन 30 डिग्री हम जानते हैं वैल्यू कितनी होती है, वन बाई टू पुट कर देते हैं, एंड कॉस 30 की वैल्यू भी हमको पता है that is under root three by two, put कर देते हैं, सॉल्व करते हैं, that is one by four minus three by four. Simplify अगर हम करते हैं तो हमारे पास जो वैल्यू आ रही है that is minus three, sorry one minus three by four, that is minus two by four. Cancel out करते हैं तो आंसर आ रहा है minus one by two. Check करते हैं माइनस वन बाई टू कौन सा ऑप्शन है। देखिए फर्स्ट ऑप्शन है नहीं, फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है हमारे पास 0 डिग्री, ये नहीं चलेगा। बी ऑप्शन 1 है, ये भी नहीं चलेगा। सी ऑप्शन माइनस वन ही है, यानी ये तीनों ही ऑप्शन नहीं चल रहे, तो हम जो करेक्ट ऑप्शन मार्क करेंगे that is not, यानी डी को हम मार्क करेंगे क्योंकि इन तीनों में से कोई आंसर मैच नहीं रहा, यानी हमारा आंसर डी इज करेक्ट।
Now our question number 27. Question is that 3 cot theta equal to 2, then what is the value of tan theta? देखिए क्या दे रखा है, 3 कॉट थीटा अगर 2 है तो टैन थीटा क्या होगा? बहुत सिंपल क्वेश्चन, कॉट थीटा क्या हो जाएगा 2 बाई थ्री। अब कॉट थीटा टू बाई थ्री है तो टेन हमको बताना है, टेन क्या होता है वन बाई कॉट, यानी दोनों साइड का अगर हम रेसिप्रोकल कर देते हैं यानी टेन थीटा कितना हो जाएगा हमारे पास थ्री बाई टू। अब देखिए फोर ऑप्शन अगर हम चेक करते हैं थ्री बाई टू कहाँ पे आ रहा है, फर्स्ट ऑप्शन ही हमारे पास थ्री बाई टू दिख रहा है, यानी हमारा फर्स्ट आंसर ये करेक्ट है। देखिए क्वेश्चन नंबर 28, क्वेश्चन नंबर 28 में कहा गया in triangle ABC right angle at C, right angle C पर है, तो आपसे पूछा गया है कि बताइए साइन ए प्लस बी की वैल्यू क्या होगी। देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, यहाँ पे हमको क्या कहा गया है, राइट एंगल है सी पर, सी पर राइट एंगल बना दिया, ए इधर बी इधर। अब साइन ए प्लस बी की वैल्यू पूछी गई है, अब सी पे राइट एंगल है यानी ए और बी दोनों मिला के 90 डिग्री होंगे, यानी हमसे पूछा गया साइन 90 डिग्री की वैल्यू क्या होगी, यानी साइन 90 डिग्री की वैल्यू अब देखिए कहाँ क्या आ रही है हमारे पास, चार फोर ऑप्शन में बी पे आ रही है 1, यानी हम जानते हैं साइन 91 होता है, यानी B option is correct. Now our next question, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि थीटा की वैल्यू लाई कर रही है 0 से लेकर 90 के बीच में, तो बताइए सेक थीटा की वैल्यू क्या होगी। इसका मतलब ये है, देखिए फोर ऑप्शन है, सेक थीटा क्या 0 से बड़ा होगा, ग्रेटर देन 1 का मतलब 0 से बड़ा, सॉरी 1 से बड़ा, less than 1, equal to 1 या नन ऑफ this. देखिए 0 टू 90 डिग्री के अंदर हम ये जानते हैं सेक थीटा की जो भी वैल्यू आ रही है सारी वैल्यू, देखिए 0 से लेकर 90 डिग्री में आपको बताना है सेक थीटा की वैल्यू जो होती है 0 टू 90 डिग्री में जो भी वैल्यू निकलती है, देखिए सेक 0 की वैल्यू कितनी होती है अपन जानते हैं, सेक 0 डिग्री की वैल्यू आपको पता है डेट is 1 होती है, और 0 से लेकर 90 डिग्री के बीच में पूछा गया है, यानी 0 डिग्री के हमको ऊपर जाना है, यानी इसके अंदर ऊपर 0 डिग्री इंक्लूडेड नहीं है और 90 भी इंक्लूडेड नहीं है, सेक 90 भी इंक्लूडेड नहीं है, इनके बीच की वैल्यू बतानी है। इट मीन्स इनके बीच की जो भी वैल्यू आएगी वो ग्रेटर देन 1 होगी, हम ये जानते हैं। इट मीन्स हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है।
Now our next question, if sin theta equal root three cos theta. अब देखिए थीटा कहाँ लाई कर रहा है, जीरो और नाइन्टी के बीच में है। देखिए इसका मतलब होता है जीरो और नाइन्टी के बीच में, zero theta is greater than zero but less than ninety, तो थीटा की वैल्यू पूछी गई है। तो देखिए साइन थीटा किसके इक्वल है, रूट थ्री कॉस थीटा के, और थीटा की वैल्यू हमसे पूछी गई है। हम एक काम करते हैं, दोनों साइड कॉस थीटा का डिवाइड लगाते हैं, इधर भी कॉस थीटा का डिवाइड लगाते हैं, इधर भी, क्यों, ताकि राइट हैंड साइड में केवल एक न्यूमेरिकल वैल्यू बच जाए। ये कैंसिल आउट, टेन थीटा की वैल्यू आ गई हमारे पास रूट थ्री। अब देखिए टेन थीटा की वैल्यू रूट थ्री कब आती है, थीटा कब होगा, जब वैल्यू इसकी रूट थ्री बने। तो हम जानते हैं थीटा अगर सिक्सटी डिग्री होगा तो टेन थीटा रूट थ्री हो जाएगा, यानी हमारा answer theta equal to sixty degree होगा। Thank you.